सो गाइस यहाँ पर अंडर थर्टी के अगर हम बेस्ट कैमरा फ़ोन के बारे में बात करें तो उनमें से जो है दो नाम डेफिनेटली हमारे दिमाग में आएंगे, Motorola Edge 20 and Nord 2। And इन दोनों के टक्कर देने के लिए भैया एक और फ़ोन यहाँ पर आ चुका है GT Neo 2। सो यहाँ पर क्या GT Neo 2 इन दोनों से बेटर परफॉर्म करता है एंड इन तीनों में से बेस्ट कौन सा रहेगा आपके यूसेज के हिसाब से, वीडियो के आखिर तक सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सो मेक श्योर करें वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, माता रानी का आशीर्वाद लेके जाओ, लड्डू प्रसाद खा के जाओ, सभी चीज़ फ्री ऑफ सर्विस है। लाल कलर के बटन को दबाओ, चैनल को लाइक करो। और ये तो मैंने उल्टा बोल दिया। आगे बढ़ने से पहले तीनों के कैमरा के स्पेक्स मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको क्या आइडिया मिल जाएगा भैया किन के बीच में कंपैरिजन हो रहा है। सबसे पहले यहाँ पर GT Neo 2 आता है, 64 megapixel primary camera, 8 megapixel ultra wide and 2 megapixel का मैक्रो लेंस। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल आपको देखने को मिल जाता है एंड इसमें किसी में भी ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, EIS आपको देखने को मिलेगा। एंड बात करें वीडियो में कहाँ तक आप मैक्सिमम कर सकते हैं, बैक कैमरा से 4K eight 60 FPS तक कर सकते हैं एंड फ्रंट में 1080 pixel at 30 frames per second. And इन तीनों में ये एक फ़ोन है जिसमें बैक से आप 4K 60 FPS तक कर सकते हैं। सेकंड में आ जाता है Motorola Edge 20, 108 megapixel का प्राइमरी कैमरा है, 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 8 मेगापिक्सल का telephoto lens. And telephoto lens में आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलता है। इसी में फ्रंट आपको 32 मेगापिक्सल का मिल जाता है। फ्रंट से जो है आप मैक्सिमम 4K 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड बैक से आप 4K 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। इन तीनों में यही एक फ़ोन है जो फ्रंट से 4K resolution में रिकॉर्ड कर सकता है। बात करें Nord 2 की तो इसमें 50 मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी लेंस देखने को मिल जाता है जिसमें आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलता है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का मोनो लेंस देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का शूटर देखने को मिल जाता है। एंड बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो फ्रंट से 1080 pixel at 30 frames per second तक एंड बैक से आप 4K 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हैं।
Much, much, much later.
यहाँ पर स्टार्ट करते हैं इंडोर फोटोग्राफी से। पूरी यहाँ पर जो है आर्टिफिशियल लाइटिंग कंडीशन है, बिल्कुल रात के टाइम पे लिया हुआ है, अंधेरा बिल्कुल कायम था इस टाइम पे, तो तीनों में ही काफ़ी अच्छी फोटो आ जाती है। बट मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व की कि GT Neo 2 में थोड़ा सा सेचुरेशन लेवल ज़्यादा देखने को मिलता है। आप जो है दीवार का कलर देख सकते हैं, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ ब्लू लग रहा है, इतना ब्लू है नहीं। Nord 2 and Edge 20 में काफ़ी मतलब इसने कलर को अच्छे से यहाँ पर प्रोड्यूस किया है। एंड ये वाइड एंगल शॉट है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिश आई इफेक्ट भी तीनों ही कैमरा में देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा कीबोर्ड इसने बड़ा कर दिया है। इसी में डिटेलिंग की बात करें तो सबसे अच्छी डिटेलिंग Nord 2 में मिली है, उसके बाद Edge 20, then last में यहाँ पर GT Neo 2 में। अभी सभी के प्राइमरी कैमरा से फोटो लिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टिल यहाँ पर GT Neo 2 में थोड़ा सा ज़्यादा सेचुरेशन लेवल आपको देखने को मिल जाता है। एंड बाकी दो में से अगर चूज करना हो तो Edge 20 में ज़्यादा मतलब कलर्स एक्यूरेट मुझे लग रहे हैं।
नाउ यहाँ पर डिटेलिंग की बात करें तो आपको GT Neo 2 में ज़्यादा डिटेलिंग देखने को मिलती है then Nord 2 then last में Motorola Edge 20। अगर तीनों कैमरा का हम इंडोर ह्यूमन सब्जेक्ट को लेके फोटो फ्रंट कैमरा से लें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ज़्यादा नेचुरल जो है Motorola Edge 20 में देखने को मिल रहे हैं। कलर जो है नेचुरल है, बाकी दोनों में वाइट कर दिया। ऑल दो तीनों में ही ब्यूटी मोड को टोटली ऑफ किया था, स्टिल यहाँ पर जो है ज़्यादा GT Neo 2 में ब्यूटी मोड देखने को मिल जाता है। काफ़ी ज़्यादा गोरा कर दिया, इतना गोरा नहीं होना है हमें, सोन पर ही नहीं बनना है। सो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो वाइट किया है वो GT Neo 2 में। बट डिटेलिंग की बात करें सेम फोटो में तो यहाँ पर Nord 2 में सबसे अच्छी detailing, then GT Neo 2, then Motorola Edge 20। Portrait mode में भी यहाँ पर सेम केस है, नेचुरल लाइटिंग ज़्यादा यहाँ पर Motorola Edge 20 में देखने को मिल रही है, बट यहाँ पर Nord 2 में पोर्ट्रेट मोड में ज़्यादा ब्राइट कर दिया then GT Neo 2। ना यहाँ पर Motorola Edge 20 में टेलीफोटो लेंस देखने को मिल जाता है, थ्री एक्स जूम पे ये जो है इनेबल हो जाता है एंड बाकी तीनों में ही मैंने थ्री एक्स जूम पे लिया है, तो यहाँ पर सबसे अच्छी फोटो आपको Motorola Edge 20 में देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है पीछे का भी इसने बिल्कुल पास में ही था उसे ब्लर कर दिया एंड बाकी दोनों में नहीं हुआ है। सो टेलीफोटो लेंस डेफिनेटली यहाँ पर काफ़ी अच्छा काम करता है, आगे आउटडोर लाइटिंग कंडीशन में भी आपको समझ आएगा। अगर तुम चैनल पर नए आए हो तो चैनल को लाइक करो, वीडियो को सब्सक्राइब करो। और ये तो मैंने उल्टा बोल दिया लेकिन तुम्हें समझ आ गया है ना। Macro lens indoor lighting condition में सबसे अच्छा मुझे लगा यहाँ पर Motorola Edge 20, then यहाँ पर GT Neo 2, OnePlus Nord 2 में तो भैया है ही नहीं मैक्रो लेंस, वाइड एंगल से लेने की कोशिश किया, इस टाइप की कुछ फोटो मिल रही है।
नाउ गाइस ये वीडियो तीनों के फ्रंट कैमरा से रिकॉर्ड हो रही है। लाइट में सिर्फ और सिर्फ एक एलईडी जली हुई है, उससे जो है आपको अंदाजा मिल गया होगा। बीच में Motorola Edge 20 है, इसमें जो है फोर के थर्टी एफ पी रिकॉर्ड कर सकते हैं, बाकी दोनों में फुल एच डी। काफ़ी ज़्यादा ठोकम ठुकाई चल रही है पीछे मसालों की, समझ रहे हो। सो यस, यहाँ पर लाइट ज़्यादा लग रही है GT Neo 2 Nord 2 में, बट क्वालिटी ज़्यादा अच्छी हमें Motorola Edge 20 में देखने को मिल रही है, क्योंकि फोर के थर्टी एफ पी एस रिकॉर्ड कर रहा है।
बट थोड़ी सी लाइट Motorola Edge 20 में यहाँ पर कम देखने को मिल रही है। पर आउटडोर लाइटिंग कंडीशन में बात करें, डायरेक्ट सन के कांटेक्ट में बिठा दिया था नाना जी को, यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनों में ही अगर आप एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे GT Neo 2 में ज़्यादा ही सेचुरेशन लेवल काफ़ी बढ़ गया है। देख सकते हैं इस कपड़े का रंग जो है काफ़ी ज़्यादा ऑरेंज हो गया है, इतना ऑरेंज है नहीं यहाँ पर। पाँव का कलर भी आप देख सकते हैं। सो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा ओवर सेचुरेशन हो गया है GT Neo 2 में, but Motorola Edge 20 and Nord 2 में काफ़ी अच्छी फोटो आई है। अगर हम यहाँ पर बात करें डिटेलिंग की तो यहाँ पर Motorola Edge 20 की डिटेलिंग अच्छी है, उसके बाद Nord 2, then last में GT Neo 2। ज़्यादा नेचुरल कलर्स मुझे Motorola Edge 20 में लगे एंड बैकग्राउंड ब्लर भी काफ़ी अच्छे से किया है, काफ़ी अच्छा एज डिटेक्शन तीनों में ही आपको देखने को मिल जाता है। जो है आपको सेचुरेशन लेवल और अच्छे से समझ आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर Motorola Edge 20 में ये जो ऊपर जो ऊपर सीलिंग है इसका कलर देख सकते हैं, कुछ इस टाइप का सियान कलर बोलते हैं इसे। यहाँ पर जो इसे पूरा ही ग्रीन बना दिया है एंड Nord 2 में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, बट GT Neo 2 में कलर लेवल अलग ही लेवल पे जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा सेचुरेशन लेवल यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है। फोटो थोड़ी बहुत अट्रैक्टिव लगती है लेकिन काफ़ी ज़्यादा ये जो है ओवर सेचुरेटेड कर देता है। वहीं पे बात करें वाइड एंगल में डिटेलिंग की तो ऑब्वियसली Motorola Edge 20 में एक प्लस साइड है कि आपको यहाँ पर जो है 16 मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड एंगल मिलता है, उसकी वजह से डिटेलिंग काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। Nord 2 में भी ठीक ठाक है बट GT Neo 2 में काफ़ी ख़राब है दोनों से। यहाँ पर मैक्रो शॉट अगर आउटडोर में लेते हैं तो यहाँ पर जो है ज़्यादा सबसे अच्छा Motorola Edge 20 परफॉर्म करता है। देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी अच्छी डिटेलिंग निकाली है इसने। एंड वहीं पे जो है Nord 2 में हमें वो इफेक्ट मतलब कि वो मोड ही देखने को नहीं मिलता है। एंड यहाँ पर GT Neo 2 में कलर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ही अलग कर दिया इसने। जो ग्रीन कलर का पत्ता है उसे ग्रे कलर का टाइप का कुछ पत्ता बना दिया है। कलर एक्यूरेसी के मामले में GT Neo 2 कभी ऊपर कभी नीचे डोल रहा है, बिल्कुल डोल अरे डोला जैसे। ह्यूमन सब्जेक्ट के साथ बात करें तो अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस में आप देख सकते हैं यहाँ पर तीनों में ही फोटो काफ़ी अच्छी आई है। सबसे शार्प फोटो यहाँ पर GT Neo 2 में देखने को मिलती है, then Motorola Edge 20 में natural colours and Nord 2 में भी यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत वार्म साइड में जा रहा है। GT Neo 2 का ओवर सेचुरेशन था वो इस मामले में यहाँ पर थोड़ा अच्छा लग रहा है क्योंकि फोटो थोड़ी सी अट्रैक्टिव ये बना देता है। डिटेलिंग की बात करें तो यहाँ पर सबसे अच्छी डिटेलिंग आई है GT Neo 2 में, then Motorola Edge 20, then last में Nord 2। मेन कैमरा से भी आप देख सकते हैं GT Neo 2 में थोड़ा सा सेचुरेशन लेवल ज़्यादा मिल रहा है देन बाकी दोनों फोटो ज़्यादा, मतलब मेरे को ज़्यादा नेचुरल Motorola Edge 20 की लगी। Then Nord 2 में भी कभी कभार जो है थोड़ा बहुत ये वाइट कर देता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पत्तों का कलर काफ़ी ज़्यादा हरा कर दिया GT Neo 2 में एंड नेचुरल रहा है Edge 20 and Nord 2 में। ना यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में बात करें तो बिल्कुल मॉडल को हमने बिठा दिया है, काफ़ी ज़्यादा थकान हो गई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेचुरल कलर अगेन Edge 20 में ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। येलो येलो बिल्कुल हल्दी का जो है सेरेमनी हमने कर दिया GT Neo 2 में, वाइट सीमेंट का सेरेमनी किया हमने Nord 2 में। ना यहाँ पर इस फोटो में आप क्लियरली डिफरेंस बता सकते हैं कि भैया GT Neo 2 की फ़ोटो काफ़ी अच्छी आई है। यहाँ पर जो है ओवर सेचुरेशन भी इतना हद तक हुआ है कि वो काफ़ी कमाल लग रहा है। सो ये फोटो में डिटेलिंग से लेके सारा कलर प्रोडक्शन फोटो जो है काफ़ी अट्रैक्टिव बना देता है। मैंने पहले से पहले ही बताया सेचुरेशन लेवल से फोटो बिल्कुल यहाँ पर दमदार लग रही है। इंस्टाग्राम पे भी यही डालेंगे, डीपी भी यही लगा देंगे। तो मेक श्योर करें कि भैया अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया अभी जाके फॉलो कीजिए, वहाँ पर जो हम और रेगुलर अपडेट्स देते रहते हैं। किसी किसी सिनारियो में यहाँ पर GT Neo 2 काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर देता है। कैमरा से पोर्ट्रेट मोड ले तो यहाँ पर आप जो है अगेन आपको नेचुरल फोटो ज़्यादा GT Neo 2 and Motorola Edge 20 में लगेगी, Nord 2 में थोड़ा ज़्यादा ही यहाँ पर वाइट कर दिया है। ना इस फोटो से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भैया यहाँ पर जो फूल का कलर है लाल को काफ़ी ज़्यादा लाल कर दिया, हरे को भी काफ़ी ज़्यादा हरा कर देता है। सो ये प्रॉब्लम GT Neo 2 में पता नहीं, Realme की डिवाइस मैंने देखा है पहले X7 Max था उसमें हरा ज़्यादा कर देता था। ज़्यादातर natural photo again Motorola Edge 20 में आई है, then Nord 2, then last में GT Neo 2। ना यहाँ पर Motorola Edge 20 के पास एक प्लस पॉइंट है टेलीफोटो लेंस का, तो वो लेंस काफ़ी अच्छे से कमाल करता है। आप DSLR like photo यहाँ पर खींच पाएंगे कुछ इस तरह से। दोनों में, इन दोनों में वो मोड नहीं है।
Now guys अभी जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है ये हो रही है Nord 2 में, एंड Nord 2 में भी यहाँ पर 1080 पिक्सल में 1080 पिक्सल, बट यहाँ पर Moto Edge 20 में आपको 4K resolution तक रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाती है। एंड फ्रंट कैमरा से स्टेबलाइजेशन आपको मिल गया होगा, स्टेबलाइजेशन आपको मिल गया होगा। भैया हम चल रहे हैं, चलते जा रहे हैं और चलते ही जा रहे हैं। सो या वीडियो को सब्सक्राइब करो, चैनल को लाइक करो। उल्टा बोल दिया लेकिन समझ आ गई भावना।
फ्रंट कैमरा से अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं आउटडोर में तो सबसे अच्छी क्लैरिटी आपको यहाँ पर एज 20 में देखने को मिलेगी। बट अगर यहाँ पर बैक कैमरा से आप रिकॉर्ड करते हैं तो यहाँ पर सबसे अच्छी वीडियो आती है Nord 2 में। ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन भी है, बाकी दोनों में EIS है। Nord 2 के बैक कैमरा का कोई जवाब ही नहीं है। उसके बाद GT Neo 2 भी अच्छा है, बट यहाँ पर Edge 20 काफ़ी बेकार परफॉर्म करता है बैक कैमरा में वीडियो डिपार्टमेंट में। यहाँ पर अगर हम फोकसिंग टेस्ट के बारे में बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो फोकसिंग स्पीड देखने को मिल रही है वो GT Neo 2 में देखने को मिल जाती है, क्योंकि भैया स्नैपड्रैगन 870 का प्रोसेसर भी मिलता है। सो प्रोसेसर का भी काफ़ी इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि इसके अंदर आपका ISP वगैरह रहता है, वो यहाँ पर और ज़्यादा फास्ट हो जाता है जितना अच्छा प्रोसेसर होता है। GT Neo 2 की सबसे अच्छी फोकसिंग स्पीड है। उसके बाद Motorola Edge 20 and Nord 2 almost same time पे फोकस करते हैं, बट Nord 2 कभी कभी थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले रहा है फोकसिंग करने में। स्लो मोशन में यहाँ पर सबसे अच्छा परफॉर्म करता है Nord 2, then GT Neo 2 and Motorola Edge 20 almost same he perform करते हैं। ना तमराज किलविश बोल के गए थे भैया अंधेरा कायम रहेगा, तो नाइट मोड में अगर बात करें तो Nord 2 का कोई जवाब नहीं है। इस सेगमेंट में कोई भी फ़ोन नहीं है Nord 2 के अलावा जो इतनी ज़्यादा टक्कर देगा बिना जी कैम के। सो यहाँ पर Nord 2 में काफ़ी अच्छा रात के टाइम पे ये जो है कैप्चर कर लेता है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा आपको सेंसर साइज देखने को मिल जाता है Nord 2 में। उसके बाद GT Neo 2 Motorola Edge 20 night time में बेटा टाइट टाइप फिस हो जाता है, बिल्कुल मज़ा नहीं आया, बड़ा मेरे को बिल्कुल मज़ा नहीं आया। नाइट मोड में वाइड एंगल का support GT Neo 2 and OnePlus Nord 2 में, सो स्टिल यहाँ पर Nord 2 जो है ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है GT Neo 2 से। GT Neo 2 रात में भी जो है हरे पत्तों को ज़्यादा ही हरा कर रहा है, मतलब इसे हरियाली से बहुत प्यार है, लाल कलर से बहुत प्यार है। फोटो से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं भैया पूरे रात के टाइम की ये फोटो है, बिल्कुल भी लाइट नहीं थी इस पौधे पे, तो देख सकते हैं Nord 2 ने स्टिल यहाँ पर काफ़ी हद तक इसे जो है थोड़ा बहुत लाइट दे दिया है। एंड बाकी दोनों जो है टाइम टाइम फेस हुआ है। यहाँ पर थोड़ा सा अलग ही पर्पल टाइप का कलर चल रहा है। यहाँ पर Motorola Edge 20 तो भैया राम भरोसे चल रहा है कि अंधेरे में काना राजा टाइप का हो रखा है। तो ये फोटो तीनों के प्रो मोड से लिए, ISO मैंने रखा था 1000 एंड शटर स्पीड थी तीनों में 32 सेकंड की। सो यहाँ पर सबसे ज़्यादा लाइट जो है कैप्चर किया है Nord 2 ने, then GT Neo 2, then last में यहाँ पर Motorola Edge 20। Motorola Edge 20 की फोटो देखने में अच्छी लग रही है, बट लाइट जो है सबसे ज़्यादा कैप्चर की है यहाँ पर Nord 2 ने। सो, रात में अगर वीडियोग्राफी की बात करें तो अनडाउटेडली Nord 2 विनर रहता है, then GT Neo 2 ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, बट Motorola Edge 20 जो है यहाँ पर ढंग से फोकस भी नहीं कर पा रहा था, बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा था।
नाउ गाइस अगर अब यहाँ पर बात करें कंक्लूजन के बारे में कि कौन सा बेस्ट है तीनों में से, तो तीनों के ही सैंपल आपने देखे। यहाँ पर तीनों में ही किसी किसी सिनारियो में कुछ ना कुछ अच्छे प्लस पॉइंट भी हैं, नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं। सो अगर आप बिल्कुल नेचुरल फोटोग्राफी करते हैं, नेचुरल कलर्स चाहिए मेन कैमरा से डायरेक्ट, तो मोटोरोला एज 20 काफ़ी अच्छा यहाँ पर परफॉर्म करता है, काफ़ी अच्छी डिटेलिंग भी मिल जाती है। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी इसमें ज़्यादा है तो डिटेलिंग अच्छी मिलती है अल्ट्रा वाइड एंगल से, देन टेलीफोटो लेंस भी मिल जाता है, ऊपर से मैक्रो भी मिलता है। सो ओवरऑल फोटोग्राफी के पर्सपेक्टिव से एज 20 काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, बाकी दोनों भी करते हैं लेकिन यहाँ पर एज 20 थोड़ा ज़्यादा परफॉर्म करता है दोनों से। एंड वहीं पे बात करें वीडियोग्राफी की तो नॉर्ड 2 भैया वीडियोग्राफी में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। उसके बाद gt neo 2 भी जो है वीडियोग्राफी में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक आपको उसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर फ्रंट से आप ज़्यादा वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, ज़्यादा फ्रंट का काम है, तो यहाँ पर मोटोरोला एज 20 का फोर के थर्टी एफ पी एस दोनों को ही पछाड़ देता है। अगर ज़्यादा रात में फोटो खींचते हैं तो नॉर्ड 2 सबसे अच्छा परफॉर्म करता है, then gt neo 2, उसके बाद मोटोरोला एज 20। सो अब आप अपने मतलब यूसेज के हिसाब से जो आपको बेस्ट लगता है तीनों में से ले सकते। सो आपकी चॉइस कौन सी है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। So as hope so video helpful रहेगी, वीडियो हेल्पफुल रही तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी न्यू इंटरेस्टिंग दस वीडियो के साथ। टिल देन जय हिंद, take care and stay fit.